अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel kitchen with Mehwish. मैं हूं Chef Mehwish Gee और ये है मेरे पापा।
अस्सलाम।
कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, खुश रहें, आबाद रहें, अपने घरों, अपने भरों, अपने छोटों के साथ अल्लाह की हिफाजत में। मुझे अपनी दुआ में याद रखें। हर घर का एक सवाल आज खाने में क्या है, तो बहुत ही मज़े की हम रेसिपी बना रहे हैं। उम्मीद करूँगी कि आपको पसंद आएगी। और अगर आप चाहते हैं कि मैं नेक्स्ट रेसिपी आपकी पसंद की बनाऊँ तो जल्दी से यूट्यूब को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट में अपनी फेवरेट रेसिपी का नाम लिखें, इस वीडियो को शेयर करें। तो चलें आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं।
अल्लाह पाक ज़िंदगी सेहत तंदुरुस्ती दे कमाने वालों की, पकाने वालों की और खाने वालों की। तो आज मैं आपकी रिक्वेस्ट पे लेकर आई हूँ वेजिटेबल पुलाव। यहाँ पे हम हाफ़ कप या वन कप ऑयल लेंगे या घी जो आपके पास अवेलेबल हो, और तीन बड़े साइज़ के जो है ना आपने इसके अंदर प्याज ऐड करने हैं इस तरीके से कट करके, और इसको लाइट ब्राउन होने तक हमने वेट करना है। अब यहाँ पे इसका प्याज का जो कलर है ना वो बहुत ज़्यादा ख़ास है कि वो किस हद तक कुक होना चाहिए। एक तो इसकी कटिंग अच्छी से होनी चाहिए बराबर, और कलर भी इस तरीके से आना चाहिए। यहाँ पे सिर्फ तीन से चार मिनट जस्ट हुए हैं और इसकी इतनी प्यारी खुशबू आना स्टार्ट हो गई और दूसरा इसका कलर बहुत प्यारा हो गया। अब आपने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है और फ़ौरन इसको कवर कर देना ताकि जो इसमें ये खूबसूरत कलर है ना, इसकी प्यारी सी खुशबू आ रही है, वो इसी में ही रहे। ये छोटे छोटे टिप्स आप फॉलो किया करें। जैसा कि आपको पता है मैं सबकी रिक्वेस्ट रेसिपी बनाती हूँ, आप भी कमेंट करें अपनी फेवरेट रेसिपी का नाम है, इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी वही बनाऊँगी। अब इसमें भर के एक खाने का चम्मच आपने साबुत ज़ीरा ऐड करना है। तीन से चार जो है स्लाइस आपने उसके लेनी है नींबू के, और तीन से चार सब सब्ज़ जो मिर्च होती है वो, और एक आपने टमाटर लेना है। इसको इस तरीके से कट करके इसमें ऐड कर देना है, मिक्स करना है। और घर के बिल्कुल आम मसाले इस्तेमाल करने हैं। नमक हम लेंगे टू टेस्ट, और लाल मिर्चों का पाउडर हम लेंगे एक चाय का चम्मच। अब आपने क्या करना है, अब आपने मेरा चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर देना है, जिससे मैं बेहद खुश हो जाती हूँ, ताकि मैं मज़ेदार और झटपट आसान रेसिपीज़ आपके लिए लेके आती हूँ। एक एक चाय का चम्मच हल्दी और पिसा हुआ धनिया पाउडर, और ये साबुत गोल धनिया एक खाने का चम्मच, बस। कोई और बाई का मसाला नहीं ऐड करना, कुछ भी आपने मज़ीद इसमें नहीं कोई चीज़ ऐड करनी। अच्छे से इसको मिक्स किया। अब ये वेजिटेबल आपने ऐड कर दी, जिसमें मैंने आलू, गाजर, बंद गोभी, प्याज, ये इस और एक दो से तीन शिमला मिर्च। ये टोटल जो वेजिटेबल थी ना मेरे पास, ये हाफ़ के जी थी, ठीक है। और इनको मैंने गाजर को और आलू जो था मेरे पास वो मैंने रिंग कटिंग कर लिया गोल, ठीक है, और बाकी उनको बारीक कट कर लिया था। कोई भी मौसमी सब्ज़ी हो ना वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, कोई इशू नहीं। अब इसकी ज़बरदस्त हमने कर लिया भुनाई। भुनाई के लिए आपने क्या इसमें ऐड करना है, इसमें आपने एक पाव दही ऐड करना है, जिससे और भी मज़ीद इसका जो टेस्ट है, इसका फ्लेवर है और इसकी जो खुशबू है वो दोबारा से बरकरार हो जाएगी। अब इसमें इसमें डाल के तो अब आपने इसकी अच्छे से भुनाई कर लेनी है। आप हमेशा कोशिश किया करें जो है ना घर के बिल्कुल आम मसालों से जब रेसिपी बनानी हो ना तो आप रेसिपी का नाम और मेरा Chef Mehwish Gee नाम साथ लिख दिया करें और सर्च किया करें, तो आपको वो सारी झटपट आसान रेसिपीज़ मिल जाया करेंगी।
अब ये आपने ऐड कर लिया। अब आपने पानी ऐड करना है। यहाँ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि पानी कितना ऐड करना है। पानी जो होता है ना चावलों की मिकदार से दो गुना ज़्यादा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे शो नहीं कर रहा, मतलब शायद वो इसके जग के ऊपर ना लाइट आ रही है। तो इसके ऊपर जो है ना मैंने टोटल इसमें पानी डाला छः ग्लास, मतलब छः कप। तो इसमें मैंने कितने चावल लिए, इसका हाफ कितना बना, तीन, ठीक है। तीन कप मेरे पास चावल थे, तो पानी इसका डबल जाएगा छः कप। अब तीन से चार जब तक इसको बॉयल ना आए तो आपने कुछ नहीं करना, कवर करके रख देना। यहाँ पे तीन से चार इसको अच्छे से बॉयल आ गए। अब आपने इसमें चावल ऐड करने हैं। चावल जो मेरे पास थे तीन कप थे, ठीक है, तीन ग्लास। जो जिस ग्लास से या जिस कप बर्तन से आपने चावल नापने हैं ना उत, उत, उतने ही उसमें जो है ना आपने उसी बर्तन से अपने पानी इसमें डालना है। चावल को मैंने तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए पानी में डिप करके रख लिया था और वो निकाल दिया। अब बहुत अहम चीज़ है, अब जो है चावल खिले खिले किस तरीके से बनते हैं। जब आपने पानी में चावलों को डाल लेना तो एक से दो बार चम्मच चलाना और इसको रख देना हाफ कवर करके। यहाँ पर सिर्फ तीन से चार मिनट हुए हैं। जब तक इसका पानी अच्छे से ड्राई ना ना हो तो आपने इसके बार बार चम्मच नहीं चलाना, और चम्मच आपने ये वाला लेना है। पहले मेरे पास दूसरा था, अब ये वाला चम्मच है, ठीक है। इससे चावल नहीं टूटते। थोड़ी सी एहतियात करनी है, चारों तरफ से अच्छे से मिक्स करना है, इसको एक लेवल करना है। और अगर आपके पास फूड कलर हो और ज़र्दा रंग हो तो आप ऑप्शन है डाल सकते हैं, वरना इसको सिंपल कवर करके दम लगा के रख दें। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ज़िंदगी सेहत तंदुरुस्ती दे कमाने वालों की, पकाने वालों की, खाने वालों की। ये इतनी झटपट और इतनी आसान रेसिपी थी, बिल्कुल चंद मसालों से मैंने आपको बनाना सिखाई है। और बस आपने कमेंट लाजमी करना है।
तो कैसी लगी आपको आज की रेसिपी? उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। और अगर आप चाहते हैं कि हम नेक्स्ट रेसिपी आपकी पसंद की बनाएं तो जल्दी से मेरी वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में अपनी फेवरेट रेसिपी का नाम लिखें और मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।